हेलो एवरीवन, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के वीडियो उन सभी कैंडिडेट के लिए इम्पोर्टेंट है जो कि इन फ्यूचर में आने वाली GDS की भर्तियों के लिए आवेदन करके सरकारी नौकरी पाने का सपना देखते हैं और उनके लिए और भी ज़्यादा ज़रूरी वीडियो है जो कि ऑलरेडी GDS के कर्मचारी एम्प्लॉय हैं, उनको ये पता होना चाहिए कि उनके ही डिपार्टमेंट के अंदर क्या चल रहा है। आपको बता दें, यूनियन का बहुत ही बड़ा कदम सामने आया है। इसके अंदर आप देख सकते हैं कि पीएम मोदी को लेटर लिखा गया है। इसके अंदर आठ डिमांड की गई है, आठ मांगे हैं, या कह सकते हैं कि आठ नए नियम हैं। नए नियम बनते हैं, उन्हीं से डिमांडें कंप्लीट होती हैं, मांगे पूरी होती हैं। अगर ये मांग पूरी हो जाती हैं तो पुराने GDS के एम्प्लॉय कर्मचारी और आने वाले भविष्य के अंदर जो भी GDS के पदों पर सिलेक्शन पाएंगे उनके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। इन सभी आठ मांगों के बारे में बताएंगे और साथ में ये भी अप्रूव करेंगे कि यूनियन का इतना बड़ा कदम क्यों है, किस लेवल में जाके मोदी को लेटर लिखा गया है और कब इस लेटर का रिप्लाई आएगा, और जब आपका रिप्लाई आएगा, अगर ये नए नियम मंजूर किए जाते हैं तो कितनी बड़ी खुशखबरी, कितनी भयंकर खुशखबरी होगी। मतलब आज तक के रिकॉर्ड में इतने नियम कभी भी एक साथ पारित ना किए गए होंगे। आठ घंटे का काम, पेंशन लाभ, ये सब शामिल है, लेकिन इनके अलावा भी आपको कई सारी चीज़ें देखने को मिलेंगे। पूर्ण रूप से सरकारी नौकरी का यहाँ पे आपको लाभ मिलेगा। आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो काफ़ी टाइम के बाद आई है, वीडियो को आखिरी तक देखें, एक एक नियम, एक एक डिमांड को समझें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को जरूर ऑन करें। तो अब हम शुरू करते हैं सीधे यहाँ पर कौन-कौन से डिमांड मांगे की गई है। देखिए, मांगों का चार्टर यहाँ पे पहले नंबर पे लिखा है। अगर आपको देखने में थोड़ी समस्या हो रही होगी तो आप लोग जो है तो सुनिएगा ध्यान से, मैं सारी चीज़ों को समझाता हूँ। पहला पॉइंट ये है कि आठ घंटे काम और पेंशन पेंशन सहित सभी लाभ प्रदान करें। यानी कि पहले तो गवर्नमेंट की तरह आठ घंटे की ड्यूटी करें, जो कि अभी चार से पाँच घंटे की है, और रिटायरमेंट होने के बाद पेंशन स्कीम लागू करें और जितना भी गवर्नमेंट एम्प्लॉय को भत्ता मिलता है सरकार की तरफ से, वो लाभ भी प्रदान करें। ये सबसे इम्पोर्टेंट है। मतलब इतनी जो मांगे हैं अगर वो नहीं कंप्लीट होती कोई बात नहीं, लेकिन अगर ये हो गया तो इसमें से मान लीजिए कि GDS की ज़िंदगी बन जाएगी। आठ घंटे का काम मिल जाएगा तो वेतन ऑलरेडी बढ़ जाएगी, पेंशन मिलने लगेगा तो रिटायरमेंट के बाद बाद वाली एज में कोई समस्या न रह जाएगी और सरकार के सभी भत्ते लागू हो जाएंगे तो वेतन के साथ में आपको फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। दूसरी डिमांड को सुनिएगा, नियमित कर्मचारियों के समान एक एक दो हज़ार सोलह से टीआरसी का 12, 24 और 36 वर्ष की सेवा पूरी करने पर तर्कसंगत निर्धारण, वरिष्ठ नागरिकों वंचित के लिए वेटेज वृद्धि, समयबद्ध वित्तीय उन्नयन सहित कमलेश चंद्र समिति की सभी सकारात्मक सिफारिशों का तत्काल कार्यान्वयन। कुल मिला के यहाँ पे बात करी गई है 12, 24, 36 रूल की। इस रूल के अकॉर्डिंग अभी ये रूल है कि चाहे आप 12 साल की सर्विस पूरी करें, 24 साल की सर्विस पूरी करें या 36 साल की सेवा दें, आपको वेतन एक समान मिलेगा, चाहे आप नए कर्मचारी हों चाहे आप 36 साल की सेवा दे चुके कर्मचारी हों। तो इस मार्ग के तहत सिर्फ ये बोला जा रहा है कि जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती जाए और हमारी सेवा का समय बढ़ता जाए, वैसे वैसे जो है तो बदलाव के तहत हमारी वेतन में भी वृद्धि होती जाए। यहाँ पे लिखा है ना वेटेज वृद्धि, तो आपको वेटेज मिले और वेटेज का मतलब सीधा सा है कि वित्तीय उन्नयन सहित, यानी कि ये वित्तीय सहायता राशि ही होती है, तो वेतन में बढ़ोतरी होती जाए। इसके बाद इसी के अंदर कुछ पॉइंट्स बढ़ाए गए हैं, इसको देखिए। पहला तो ये है समूह बीमा कवरेज को 5 लाख रुपए तक बढ़ाना, ठीक है। दूसरा है विभागीय कर्मचारियों के साथ समानता में GDS ग्रेजुटी में वृद्धि होना। तीसरा है 180 दिनों तक की संवैधानिक छुट्टी को आगे बढ़ाना और उसका नकदीकरण करना। और चौथा है GDS और उनके परिवार के सदस्यों को चिकित्सा सुविधाओं का प्रावधान, यानी मेडिकल फैसिलिटी, जैसे कि अदर गवर्नमेंट जॉब से मिलती है, जिनकी भी जॉब लगती है उनका और उनके परिवार को मुफ्त में यहाँ पे गवर्नमेंट की तरफ से इलाज दिया जाता है। तो इतनी बातें करी गई हैं। ये आता है कंप्लीट गवर्नमेंट बेनिफिट के अंतर्गत। चलिए तीसरे नियम या मार्ग की बात करते हैं, जहां भी लागू हो। यहाँ पे एस डी बी एस में GDS और विभाग के योगदान को 3% से बढ़ाकर 10% करें और सभी सेवानिवृत्त GDS को तदर्थ पेंशन प्रदान करें। यानी कि यहाँ पे कुछ, यहाँ पे अभी इनका मैं कह नहीं सकता, योगदान 3% है एस डी बी एस के तहत, उसको 10% ये करवाना चाहते हैं और पेंशन जो है तो लेना चाहते हैं। चौथा है सभी प्रोत्साहन योजना प्रणालियों को समाप्त करें और GDS द्वारा किए गए सभी कार्यों जैसे आईपीपीबी, आपको पता होगा इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक, और पीएलआई बचत योजनाएं, और इसके अलावा भी यहाँ पे कुछ लिखा है एमजीएनआई GS को उनके कार्यभार मूल्यांकन में शामिल करें। उसके बाद है पांचवा नंबर, समान कार्य कार्यकाल के लिए समान वेतन के सिद्धांत के तहत 5 घंटे के काम के लिए नियोजित नए कर्मचारियों को कार्यभार के आधार पर वार्षिक वेतन में वृद्धि, टीआरसीए जैसे सेकंड टीआरसीए देने में सभी भेदभाव समाप्त करें, GDS और नियमित कर्मचारियों के लिए वार्षिक वेतन वृद्धि निकालें में एक रूपता सुनिश्चित करें। यानी कुल मिला के नए कर्मचारियों की भी बात करी गई है कि 5 घंटे का जो वेतन होता है वो तो ठीक है, वार्षिक आधार पर इस वेतन में वृद्धि भी की जाए और यहाँ पे और भी कुछ चीज़ें जो है तो बताई गई हैं। उसके बाद छठवां नंबर है व्यावसायिक लक्ष्यों के रूप में GDS द्वारा समान किए गए आ, सामना किए जाने वाले सभी प्रकार के उत्पीड़न को रोका जाए। उन्हें फेसबुक और इंस्टाग्राम जैसे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का पालन करने की उनकी इच्छा या क्षमता के विरुद्ध अपने स्वयं के मोबाइल उपकरणों का उपयोग करने के लिए मजबूर करें। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पे साफ-साफ ये बताया गया है कि एक GDS कर्मचारी को जो टारगेट मिलता है और उसको पूरा करने के लिए जितना भी उसको उत्पीड़न किया जाता है उनको रोक लगाना चाहिए। बाकी सोशल मीडिया के बारे में तो आपने सुन ही लिया। सतवां नंबर है, सेवाओं को बढ़ाने और तेज करने के लिए सभी शाखा कार्यालयों बीओ को लैपटॉप, प्रिंटर और ब्रॉडबैंड नेटवर्क पहुंच, पहुंच प्रदान करें। यानी कि अगर आप सेवाओं को बढ़ाना चाहते हैं तो उसके लिए शाखाओं को लैपटॉप प्रोवाइड करवाएं, प्रिंटर मशीन भी दें और बढ़िया सा जो है तो नेटवर्क भी दें ताकि ये सारी चीज़ें हो सकें। अब ये सात चीज़ें आपके सामने हैं, लेकिन मैंने आठ चीज़ बताई हैं तो आपको लग रहा होगा कि आठवीं चीज़ क्या है। तो आठवीं चीज़ के तहत आप सुनिएगा, आठवीं चीज़ में मैं नई भर्तियों को शामिल करना चाहता हूं। अभी जो यहाँ पे आ, विधेयक बिल पास हुआ है डाक भवन का, पोस्ट ऑफिस बिल, उसके तहत जो है तो पाँच हज़ार सात सौ नए ब्रांच ऑफिस पोस्ट ऑफिस खोले जाने हैं। एक नियम इसमें और शामिल करना चाहिए था, जो भर्तियां आने वाली हैं जो काफ़ी समय से रुकी हुई हैं, एमटीएस की, पोस्टमैन की, मेल गार्ड की, उनको भी जल्दी से जल्दी लागू किया जाए। अब चूंकि ये जो मांग है वो GDS के कर्मचारियों की है जो कि ऑलरेडी नौकरी कर रहे हैं, जिस वजह से इसमें नई भर्तियों के बारे में कोई भी जिक्र नहीं किया गया। लेकिन अगर यही मांग किसी ऐसे व्यक्ति ने की होती जो कि GDS में सिलेक्शन पाना चाहता है या फिर वो किसी ऑलरेडी बड़े पद पर है और वो नए कर्मचारियों के बारे में भी अगर सोचे, नए बच्चों के बारे में सोचे, नई भर्तियों के बारे में सोचे, तो एक पॉइंट इसमें सिर्फ एक पॉइंट और ऐड कर सकता था कि जितनी भी भर्तियां रुकी हुई हैं पोस्टमैन की, मेल गार्ड की, एमटीएस की, पीए, पर्सनल असिस्टेंट और सॉर्टिंग असिस्टेंट की, पोस्टिंग असिस्टेंट और सॉर्टिंग असिस्टेंट की, वो सभी पोस्टें भी ऐड करके कम से कम एक लाख पदों पर एक साल में भर्तियां निकाल दे तो एक बार सभी बच्चों का भला हो जाता। अब ये तो GDS के कर्मचारियों की मांगे हैं, ऑलरेडी ड्यूटी क्षेत्र में हैं, तो इनके द्वारा ये मांगे अगर पूरी हो जाती हैं तो आपके लिए भी बेनिफिट होगा। भर्तियां आज नहीं तो कल आएंगी, अभी जनवरी के अंदर ही आपको नई भर्तियां देखने को मिलेंगी। इसके लिए वीडियो जो है तो इस वीडियो के बाद अपलोड होगा, उसको आप लोग जरूर देखिएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।